नमस्कार दोस्तों, मैं विकास त्रिवेदी आपके अपने YouTube channel Vikas study circle पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हिस्ट्री की dhanteras special class में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग dhanteras स्पेशल की क्लास में वैदिक सभ्यता का रिवीजन करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों, शुरू करते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? तो दोस्तों, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व। दोस्तों, हमने आपको बताया था जो वैदिक सभ्यता है वो दो भागों में दो भागों में विभाजित है, एक ऋग्वैदिक सभ्यता और एक उत्तर वैदिक सभ्यता। तो दोस्तों, ऋग्वैदिक सभ्यता जो है उसका टाइम पीरियड 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व, और अगर उत्तर वैदिक सभ्यता की बात करें तो 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक उत्तर वैदिक काल सभ्यता रही। तो दोस्तों, उसके बाद क्वेश्चन नंबर दो पर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर दो है दोस्तों, उत्तर वैदिक संस्कृत का काल किसे माना जाता है? तो दोस्तों, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में आपको इसका आंसर बताया है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर वैदिक काल का टाइम पीरियड हमारा 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक रहा। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन पर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है, क्वेश्चन नंबर तीन हमारा है दोस्तों, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है। तो दोस्तों आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ हमारा क्या है? तो इसका आंसर राइट हो जाएगा बी, श्रेष्ठ या कुलीन। दोस्तों ये क्वेश्चन जितने भी हैं ये सभी एग्जाम में पूछे गए हैं, आप देख सकते हैं यूपीपी पीसीएस 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो श्रेष्ठ या कुलीन होता है आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार हमारा, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है? दोस्तों इसमें पूछा गया है कि कौन सा सही नहीं है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है वे संस्कृत बोलते थे, बिल्कुल राइट है दोस्तों, आर्य जो थे वो संस्कृत बोलते थे। वे कई झुंडों में भारत पहुंचे, बिल्कुल सही बात है दोस्तों ये भी। उसके बाद अगला है कि वे घुड़सवारी करते थे, ये भी सही है। और वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये आंसर हमारा गलत हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का हमारा दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? वे मुख्यतः नगरों में नहीं दोस्तों, वो एक ग्रामीण सभ्यता थी। आर्य सभ्यता जो थी वो ग्रामीण सभ्यता थी। और दोस्तों सिंधु सभ्यता जो थी वो नगरीय सभ्यता थी। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच पर, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो दोस्तों इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, उसके बाद राइट आंसर बताइए। और दोस्तों तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तंबाकू। तंबाकू से दोस्तों आर्य परिचित नहीं थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है कि उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो दोस्तों ये जो उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापक थे, इनको किस नाम से जाना जाता था? तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, श्रमण। श्रमण दोस्तों जाना जाता था। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। दोस्तों वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, शुल्ब सूत्र। शुल्ब सूत्र हमारा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन हमारा है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृत के बारे में सूचना दी गई है? दोस्तों ऐसा कौन सा वेद है जिसमें प्राचीन युग वैदिक युग की संस्कृत के बारे में सूचना दी गई है? तो हमारा राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? Option number A, option number A हो जाएगा ऋग्वेद। और दोस्तों अगर ऋग्वेद की हम बात करें तो आप जानते हैं सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है। और अगर हम बात करें ऋग्वेद के बारे में और भी, तो इसमें दोस्तों दस सौ अट्ठाईस यानी एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। और इसके जो पाठ करने वाले ऋषि को रोता कहते हैं दोस्तों, रोता, रोता कहते हैं ऋग्वेद, ऋग्वेद के पाठ करने वाले ऋषि को। और अगर इसके दोस्तों तीसरे मंडल की हम बात करें तो इसका जो तीसरा मंडल है ऋग्वेद का, ये सूर्य देवता और सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है। और दोस्तों इसमें दस हजार चार, दस हजार अट्ठाईस सूक्त हैं और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएँ हैं ऋग्वेद में। तो दोस्तों उसके बाद अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। निम्न निम्नलिखित में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो दोस्तों हमें क्रम पहचानना है कि यह भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि इनका क्रम कौन सा है, तो आप लोग इसका राइट आंसर बताइएगा कि इनका क्रम कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नौ का? ऑप्शन नंबर ए, वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद। दोस्तों इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद, ऑप्शन नंबर ए। तो इनका सही क्रम दोस्तों बहुत ध्यान से देख लेना, एग्जाम में पूछा जाता है कि सही क्रम से लगाएं, तो वेद, ब्राह्मण, अरण्यक और उपनिषद इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस, वेदों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों वेदों की संख्या कितनी है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर दस है। तो हमारे वेदों की संख्या कितनी है, आप लोगों को इसका आंसर पता होगा दोस्तों कि वेद चार हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। और ये चार वेद कौन कौन से हैं? तो ऋग्वेद, ऋग्वेद हो गया, उसके बाद यजुर्वेद, यजुर्वेद दोस्तों, सामवेद और अथर्ववेद। दोस्तों प्राचीन वेद ऋग्वेद है और सबसे नया वेद या नवीनतम वेद अथर्ववेद है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रयी या वेद त्रयी कहलाते हैं? तो दोस्तों कौन से वेद जो हैं जो त्रयी कहे जाते हैं, ये भी क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। दोस्तों अथर्ववेद को छोड़कर ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद जो हैं वो त्रयी कहे जाते हैं या वेद त्रयी कहे जाते हैं। उसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत के राज चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो दोस्तों आप लोगों को इसका राइट आंसर पता होगा, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए, मुंडकोपनिषद से। मुंडकोपनिषद से दोस्तों ये हमारा सत्यमेव जयते लिया गया है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो दोस्तों ऋग्वैदिक आर्य जो थे उनका मुख्य व्यवसाय ऑप्शन नंबर बी पशुपालन था। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, सामवेद। सामवेद को दोस्तों भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। उसके बाद अगला हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, प्रथम विधि निर्माता कौन थे? दोस्तों प्रथम विधि निर्माता कौन थे, ये क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, मनु। दोस्तों प्रथम विधि निर्माता मनु थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सोलह हमारा, कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है। दोस्तों कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ कौन सा है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number B, Shrimad Bhagavad Gita. उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? दोस्तों ऋग्वेद में जो है वो संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गोधन। दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि सर्वाधिक युद्ध जो है वो गायों के लिए लड़े गए और गाय को अधन्या कहा गया है, अधन्या। और सुदास और दस जनों के बीच जो युद्ध हुआ था पुरुषणी नदी के किनारे, वो भी गायों से ही संबंधित था दोस्तों। तो ऋग्वेद में गाय को दोस्तों अधन्या और ये सबसे गोधन जो है वो संपत्ति का प्रमुख रूप था दोस्तों। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिला? दोस्तों ऋग्वेद का कौन सा मंडल है जिसमें शूद्र का उल्लेख पहली बार मिला है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, दसवें मंडल में शूद्र का उल्लेख मिला है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पुराणों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों अगर पुराणों की बात करें तो पुराणों की संख्या ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, अट्ठारह है। और वेद हमारे चार हैं, वेद चार हैं। और अगर वेदांग की बात करें तो वेदांग दोस्तों छः हैं, वेदांग छः हैं। और अगर उसके बाद उपनिषद की बात करें, उपनिषद दोस्तों एक सौ आठ हैं, उपनिषद एक सौ आठ हैं, वेद चार हैं, वेदांग छः हैं और पुराण दोस्तों अट्ठारह हैं। तो हमारा राइट आंसर ए हो जाएगा, राइट आंसर ए हो जाएगा, अट्ठारह पुराण है हमारे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बीस हमारा है कि वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था?
तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रकृति। दोस्तों प्रकृति की उपासना वैदिक धर्म का प्रमुख लक्षण था, या उपासना करते थे प्रकृति की दोस्तों। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग किया गया है? तो दोस्तों आप जानते हैं कि पुरंदर इंद्र का पर्यायवाची है, तो इंद्र के लिए पुरंदर शब्द का प्रयोग किया गया था ऋग्वेद में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, शुल्ब सूत्र किस विषय से संबंधित पुस्तक है? दोस्तों शुल्ब सूत्र जो है वो किस विषय से संबंधित क्वेश्चन है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ज्यामिति, ऑप्शन नंबर ए ज्यामिति से। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर तेईस, असतोमा सदगमय कहाँ से लिया गया है? तो दोस्तों असतोमा सदगमय कहाँ से लिया गया है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। दोस्तों ऋग्वेद से असतोमा सदगमय लिया गया है। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे, तो ये कहाँ बसे थे दोस्तों? तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पंजाब में। दोस्तों मैक्स मूलर ने आर्यों का निवास स्थान एशिया माइनर या मध्य एशिया कहा है और ये सर्वप्रथम बसे थे पंजाब में आकर दोस्तों। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है, अभी हमने आपको बताया था दोस्तों स्टार्टिंग में जब क्लास शुरू की थी कि ऋग्वेद के पाठकर्ता को क्या कहा जाता है, तो हमारा हो जाएगा क्या, रोता। उसके बाद अगर हम बात करें दोस्तों यजुर्वेद, यजुर्वेद के पाठकर्ता को क्या कहा जाता है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें, हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, दोस्तों जो ऋग्वेद है उसके पाठकर्ता को होता या ह्रोत कहा जाता है, और जो यजुर्वेद के पाठकर्ता हैं उसे अधर्वायु कहा जाता है, और सामवेद के जो पाठकर्ता हैं उसे उद्गाता या उद्ग्रात कहा जाता है, और अथर्ववेद के पाठकर्ता ब्रह्मा या अथर्वा कहे जाते हैं, ब्रह्मा या अथर्वा कहे जाते हैं दोस्तों, ये ब्रह्मा या अथर्वा कहे जाते हैं अथर्ववेद के पाठकर्ता। उसके बाद दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है? दोस्तों वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा गया है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि दोस्तों वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है, इसीलिए वेदों को अपौरुषेय कहा गया है। दोस्तों जब हमने अपनी क्लास में ये वैदिक सभ्यता पढ़ाई थी तब ऐसा कोई भी क्वेश्चन नहीं है जो इसमें से छूटा था। आप लोगों ने वो, वो क्लास अगर की होगी तो इसमें से सभी क्वेश्चन आपको आ रहे होंगे। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो दोस्तों वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 27 है और 27 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उलूक या कणाद। दोस्तों वैशेषिक दर्शन के कणाद, उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। पतंजल जो हैं वो योग दर्शन के हैं, गौतम न्याय दर्शन के हैं और कपिल सांख्य दर्शन के हैं। और सबसे प्राचीन दोस्तों सांख्य दर्शन है। कपिल सांख्य दर्शन के, पतंजल योग दर्शन के और गौतम न्याय दर्शन के प्रतिपादक हैं। और दोस्तों वैशेषिक दर्शन के कणाद या उलूक हैं। उसके बाद दोस्तों मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो हमारा क्वेश्चन नंबर 28 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जैमिनी। दोस्तों पूर्व मीमांसा या मीमांसा के प्रतिपादक जैमिनी हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक हैं। क्वेश्चन नंबर 29 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बादरायण। वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक बादरायण है। उसके बाद अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, ये क्वेश्चन नंबर 30 हमारा दोस्तों, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? अभी हमने आपको बताया दोस्तों तीसरा मंडल जो है वो सावित्री और सूर्य देवता को समर्पित है, ऋग्वेद का तीसरा मंडल, और सोम को समर्पित दोस्तों ऋग्वेद का नौवां मंडल है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C हमारा राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, नवा मंडल सूर्य देवता को पूर्णतः समर्पित है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इकतीस हमारा दोस्तों, राजाओं का युद्ध दशराज युद्ध किस नदी के तट पर हुआ? अभी हमने आपको बताया था जब गाय के बारे में हमने चर्चा की थी। तो दोस्तों ये दशराज युद्ध जो था वो पुरुषिणी नदी, हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दशराज युद्ध पुरुषिणी नदी के तट पर हुआ था। उसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो दोस्तों हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक बटे छः, एक बटे छः होगी दोस्तों भू राजस्व की दर। उसके बाद हमारा आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतीस, आठ सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, आठ सौ ईसा पूर्व से छह सौ ईसा पूर्व का काल जो है वो किस युग से जुड़ा है? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मण युग, ब्राह्मण युग। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।